bhindi ki sabji तो आपने बहुत बार बनाकर खाई होगी तो चलिए आज बनाते हैं एकदम नए तरीके से प्याज और भिंडी की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। तो चलिए बिना देरी के इसको बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने ले लिया 250 ग्राम भिंडी, अच्छे से वॉश करके इस तरह दो कट कर दिया और बीच में इस तरह एक कट लगा दिया है। इसके बाद मैंने लिए नौ से दस प्याज, इसको भी अच्छे से छील कर इस तरह बीच में कट लगा दिया। अब इनको अच्छे से ऑयल के अंदर फ्राई कर लेंगे। तो गैस पर मैंने एक कढ़ाई के अंदर ऑयल गरम कर लिया, इसके अंदर डाल देंगे भिंडी और दो से तीन मिनट के लिए इन भिंडी को ऑयल के अंदर अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि जो भिंडी है वो हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। ज़्यादा नहीं पकाना है, बस दो से तीन मिनट इसको अच्छे से पका लेना है और इसके बाद जब अच्छे से ये भिंडी पक जाए तो इसको इस तरह ऑयल से बाहर निकाल देंगे। इस तरह फ्राई करके जब सब्ज़ी बनाती है भिंडी की और प्याज की तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो इस तरह मैंने भिंडी को ऑयल से इस तरह प्लेट के अंदर निकाल लिया है। इसके बाद जो हमने प्याज छील के कट करके रखे थे वो प्याज भी इस तरह ऑयल के अंदर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसको भी एक से दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे और प्याज तो बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं, एकदम पक जाता है। तो इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्के से इसको भी अच्छे से ऑयल के अंदर फ्राई कर लेना है। तो हमारे प्याज है वो अच्छे से फ्राई हो चुके हैं तो इनको भी अब ऑयल से बाहर निकाल देंगे। होटल और रेस्टोरेंट में आप इस तरह की सब्ज़ी बहुत बार खाई होगी। अगर आप इस तरीके से बनाओगे तो ये सब्ज़ी है जो खाने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगेगी। तो इस तरह सारे प्याज को इस तरह ऑयल से बाहर निकाल देंगे। इसके बाद लेंगे एक मिक्सी का जार, इसके अंदर डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज, साथ में एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, 10 से 15 लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा पानी डालकर इसको मिक्सी के अंदर अच्छे से पीस लेंगे। इस तरह मिक्सी के अंदर मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है और उसी कढ़ाई के अंदर मैंने थोड़ा सा ऑयल वो जो निकाल लिया और थोड़ा सा ऑयल में इस तरह थोड़ी सी राई, थोड़ा सा जीरा का तड़का लगा देंगे और जो मिक्सी के अंदर हमने प्याज, हरी मिर्ची वगैरह जो लहसुन वगैरह पीसा था वो पेस्ट इस कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और चम्मच से इस तरह चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से पका लेंगे। तब तक हमारा मसाला तैयार करते हैं। तो मैंने एक बाउल के अंदर डाला है एक कटोरी दही, इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, साथ इसमें डालेंगे हाफ चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर और हाफ चम्मच धनिया पाउडर और चम्मच से इस तरह अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही मैंने थोड़ा सा इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाला है, वो भी कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, जिससे जो सब्जी का कलर ना वो बहुत ही अच्छा आता है। अच्छे से इसको भी मिक्स कर देंगे और इधर हमारा जो प्याज, हरी मिर्ची और लहसुन का जो पेस्ट है वो भी अच्छे से पक चुका है। तो इसके अंदर जो हमने मसाला बनाया था दही का, वो मसाला इस कढ़ाई के अंदर डाल देंगे। डालने के बाद चम्मच से इसको बराबर हिलाते रहें ताकि जो दही है वो फटे नहीं। इसको भी अच्छे से एक दो मिनट अच्छे से पका लेंगे ताकि जो मसाला है वो भी अच्छे से पक जाए। इसके बाद इसमें मैंने डाला हाफ़ चम्मच किचन किंग मसाला। आप इसकी जगह गरम मसाला या फिर मैगी का जो मसाला होता है वो भी इसके अंदर डाल सकते हैं। हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है। इसके बाद जो हमने भिंडी और प्याज को फ्राई किया था वो इस कढ़ाई के अंदर डाल देंगे। तो इस तरह मैंने भिंडी और प्याज को कढ़ाई के अंदर डाल दिया और चम्मच से इसको अच्छे से मिक्स करके एक मिनट के लिए और इस सब्ज़ी को अच्छे से पका लेंगे। तो इस तरह हमारी जो सब्ज़ी है वो बनकर तैयार हो चुकी है। इसके अंदर डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे एक बाउल के अंदर सर्व कर देंगे। तो ये लीजिए हमारी जो टेस्टी सी प्याज और भिंडी की जो सब्ज़ी है बनकर तैयार हो चुकी है। साथ ही वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।